नमस्कार मित्रों, Rushi Chintan Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हमारी साथ गायत्री महामंत्र का उच्चारण कीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आज का चैप्टर है परिवार निर्माण। परिवार की अपनी विशेषताओं को उभरने, अभ्यास करने एवं परिपुष्ट बनाने की प्रयोगशाला पाठशाला समझे। उस उद्यान से सत्प्रवृत्तियों के पौधे लगाए। हर सदस्यों की स्वावलंबी, सुसंस्कारिक एवं समाजनिष्ठ बनाने का भरसक प्रयत्न करे। उससे लिए सर्वप्रथम ढालने वाले सोच की तरह आदर्शवान बने, ताकि स्वयं कथनी और करने की एकता का प्रभाव पड़े। स्मरण रहे, सांच के अनुसार ही खिलौने ढलते हैं। पारिवारिक उत्तरदायित्व में सर्वप्रथम है संचालक का आदर्शवादी ढांचे में ढलना। दूसरों के मालिनी की तरह हर पौधे का शालीनता के क्षेत्र में विकसित करना। परिवार की संख्या न बढ़ाए, अधिक बच्चे उत्पन्न न करे। उससे जननी का स्वास्थ्य, संतान का भविष्य, गृहपति का अर्थ संतुलन एवं समाज में दारिद्र्य और संतोष बढ़ता है। दूसरे के बच्चे को अपना मानकर उसके परिपालन के वात्सल्य कई अधिक अच्छी तरह निभ सकता है। लड़की लड़कों में भेद न करे। पिछली पीढ़ी और वर्तमान के साथियों के प्रति कर्तव्य पालन तभी हो सकता है जब नए प्रजनन को रोके, अन्यथा प्यार और धन प्रस्तुत परिजनों का ऋण चुकाने में लगने की उपेक्षा उसके लिए कहने लगेगा, जिनका सभी अस्तित्व तक नहीं है। इसलिए उस संबंध में स्वयं बढ़ते और कड़ाई रखे। संयम और सज्जनता एक तथ्य के दो नाम है। परिवार में ऐसी परंपराएं प्रचलित करें जिसमें इंद्रिय संयम, स्वयं संयम, अर्थ संयम और विचार संयम का अभ्यास प्रारंभ से ही करते रहने का अवसर मिले। घर में चटोरपन का माहौल न बनाया जाए। भोजन सात्विक बने और नियत समय की सीमित मात्रा में खाने का ही अभ्यास बने। कामुकता और उत्तेजना न मिले। सभी की दिनचर्या निर्धारित रहे। समय के साथ काम और मनोयोग जुड़ा रहे। किसी को आलस्य प्रमाद की आदत न पड़ने की जाए और न कोई आवर्दागर्दी अपनाए व कुसंग में फिरे। फैशन और जेवर को बचकाना उपहासस्पद माना जाए। केश विन्यास और अश्लील उत्तेजक पोशाक कोई न पहने और न जेवर आभूषणों से जले। नाक कान छेदने और उसके चित्र विचित्र लटकन लटकाने का पिछड़ेपन का प्रतीत फैशन कोई महिला न अपनाए। पारिवारिक पंचशीलों में श्रमशीलता, मितव्ययिता, सुव्यवस्था, शालीनता, शिष्टता और उदार सहकारिता की गणना की गई है। इस पांच गुणों का हर सदस्य के स्वभाव में कैसे सम्मिलित किया जाए, उससे लिए उपदेश देने में काम नहीं चलता। ऐसे व्यवहारिक कार्यक्रम बनाने पड़ते हैं जिन्हें करते रहने से वे सिद्धांत व्यवहार में उतरे। उत्तराधिकारी का लालच किसी में मस्तिष्क में नहीं जमने देना चाहिए, वरन हर सदस्य के मन में यह सिद्धांत जमना चाहिए कि परिवार की संयुक्त संपदा में उसका भरण पोषण, शिक्षण एवं स्वावलंबन संभव हुआ है। इस ऋण को चुकाने में ही ईमानदारी है। बड़ों की सेवा और छोटों की सहायता के रूप में यह ऋण हर वयस्क स्वावलंबी को चुकाना चाहिए। कमाव होने का आमदनी जेब में रखना और पत्नी के लेकर मनमानी खर्च करने के लिए अलग हो जाना प्रत्यक्ष बेईमानी है। उत्तराधिकारी को कानून मात्र कमाने में असमर्थ के लिए लागू होना चाहिए, न ही स्वावलंबियों की मुफ्त की कमाई लूट लेने के लिए। अध्यात्मवाद और साम्यवाद दोनों ही इस मत के लिए कि पूर्वजों की छोड़ी कमाई को असमर्थ आश्रित ही तब तक उपयोग करें जब तक कि वे स्वावलंबी नहीं बन जाए। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।